हेलो डियर स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने maths का क्वेश्चन लेकर आई। क्वेश्चन क्या बोला, फाइंड एक्स एंड वाई। यहाँ पर दो इक्वेशन दिए हुए हैं। पहला इक्वेशन दिया हुआ है x minus y equal to 51, दूसरा इक्वेशन दिया है root x plus root y equal to 17। और यहाँ पर ये बता रहा है कि जो एक्स और y है वो क्या है, पॉजिटिव इंटीजर्स है। तो चलिए इस क्वेश्चन को मैं आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पर हमें दो इक्वेशन दिए हैं, पहला दिया हुआ x minus y equal to 51, दूसरा दिया है root x plus root y equal to 17, ठीक है। और यहाँ बता दिया कि एक्स वाई पॉजिटिव इंटीजर्स है, ठीक है। तो इसको इक्वेशन फर्स्ट मानिए और इसको इक्वेशन सेकंड मानिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे रूट दिख रहा है, आप देख सकते हैं ये रूट है, तो इस रूट को हमें हटाना पड़ेगा तभी हमें एक्स और वाई की वैल्यू मिलेगी। तो इसके लिए देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे कि लेट हम यहाँ पे क्या मानेंगे, let x equal to a square और y equal to b square. ऐसा क्यों हमने ए स्क्वायर बी स्क्वायर लिया है, क्योंकि अगर ऐसा रहेगा तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, यहाँ से हमें रूट एक्स की वैल्यू क्या मिलेगी, ये स्क्वायर इधर जाएगा तो यहाँ से हमें देखिए क्या मिलेगा, ए की वैल्यू क्या मिलेगी, रूट एक्स मिलेगी, ठीक है। और यहाँ से क्या मिलेगा, बी की वैल्यू रूट एक्स, ठीक है। अच्छा देखिए यहाँ से एक चीज और समझ लीजिए, ये जो x equal to a square है या फिर इसको a square equal to x लिखे, जब ये स्क्वायर इधर शिफ्ट होगा तो ए की वैल्यू क्या आएगी, root x with plus minus sign, ये आएगा ना, प्लस माइनस रूट एक्स आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दो वैल्यूज आएंगी। अगर ये स्क्वायर जो स्क्वायर जो है ना, ये स्क्वायर हम इधर शिफ्ट करेंगे तो यहाँ से क्या आएगा, a equal to plus minus root x. उस तरीके से ये वाला स्क्वायर जब यहाँ शिफ्ट होगा तो बी की वैल्यू क्या आएगी, प्लस माइनस रूट वाई। लेकिन मैंने पहले ही बता दिया है कि यहाँ पर हमको केवल एक ही वैल्यू लेनी, क्योंकि हमारा एक्स वाई क्या पॉजिटिव इंटीजर्स है, तो इसलिए हमारे यहाँ पर जो निगेटिव वैल्यू है ना वो रिजेक्ट हो जाएगा, यानी कि माइनस एक दो वैल्यू आएगी, एक माइनस रूट एक्स और दूसरा आएगा प्लस रूट एक्स, तो ये वैल्यू रिजेक्टेड है, ठीक है। ये प्लस ये वाला हम लेके चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या समझ में आया कि हमने x इक्वल टू क्या लिया, ए स्क्वायर माना है, और y को हमने क्या माना है, बी स्क्वायर। तो इस हिसाब से हमें यहाँ से ए की वैल्यू क्या मिली, रूट एक्स, जो कि पॉजिटिव है, निगेटिव हमको रिजेक्ट कर देना है क्योंकि हमारा एक्स वाई क्या है, पॉजिटिव इंटीजर्स, और बी हमारा यहाँ से क्या निकलेगा, सॉरी ये देखिए यहाँ पर आपका y रहेगा, ये ये आपका y रहेगा, ठीक है। इस तरीके से आगे अब यहाँ पे हम वैल्यू पुट करते हैं, ठीक है ना। तो इस x की जगह हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर देखिए इस इक्वेशन की जगह मैं x की जगह क्या लिखेंगे, ए स्क्वायर, और माइनस y की जगह क्या लिखेंगे हम, बी स्क्वायर लिख दिया, इक्वल टू ये क्या है, 51, ठीक है। अच्छा अब ये रूट एक्स की जगह हम क्या रखेंगे, ये देख सकते हैं रूट एक्स की वैल्यू क्या है, ये ए आई है, तो यहाँ पे ए रखिए और ये प्लस लिखिए, और ये रूट वाई है, रूट वाई की जगह क्या रखेंगे, बी रखेंगे, इक्वल टू क्या आया, 17 आया, ठीक है। अच्छा अब यहाँ से ये देखिए, ये जो a square minus b square है, तो a square minus b square ये तो एक फॉर्मूला बनना है, बनना है ना a square minus b square, तो a square minus b square की जगह लिख सकते हैं ए माइनस बी और ब्रैकेट में क्या ए प्लस बी लिख सकते हैं, इक्वल टू क्या 51 लिख दिया, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ए प्लस बी की वैल्यू दी हुई 17, तो ये ए प्लस बी 17 की वैल्यू हम इधर रख देंगे और इनके बीच में है इंटू का साइन, तो देखिए क्या हो जाएगा, ए माइनस बी into A plus B की वैल्यू कितनी दी, 17 इक्वल टू 51, ठीक है। अब ए माइनस बी की वैल्यू यहाँ से क्या आएगी, ये 51 यहाँ लिखिए और ये 17 इधर जाएगा तो इसके डिवाइड में चला जाएगा और 17 थ्री जा क्या होता है 51। तो ये आसानी से हमारा कट भी गया, ठीक है। तो थोड़ा पेज ऊपर करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास फाइनली क्या आया, ए माइनस बी हमारे पास आ रहा है 3 आ रहा है। अच्छा, ए माइनस बी आया है और हमें एक इक्वेशन एक ए प्लस बी क्या दिया हुआ है, 17 दिया है। देखिए हमें एक्स और y की वैल्यू चाहिए ना, तो उसके लिए x और y की वैल्यू कब हमें मिलेगी, जब हमको a और b की वैल्यू मिलेगी। तो a और b की वैल्यू हम यहाँ पर रख देंगे तो हमें x y मिल जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से हमें a माइनस बी की वैल्यू 3 मिली और ये एक इक्वेशन ऑलरेडी ये क्या है, a प्लस बी 17 यहाँ रख दिया। तो अब हम इन दोनों इक्वेशन क्या करेंगे, इसको इक्वेशन मान लीजिए थर्ड, इसको इक्वेशन मान लीजिए फोर्थ। अब इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर लेते हैं। ऐड करेंगे तो ये minus B plus B cancel और A plus A two A हो गया और 17 और 3 ये क्या हो गया आपका यहाँ से 7 और 3 ये 20 हो गया, ठीक है। तो ए की वैल्यू क्या आएगी 20 और ये 2 जो है इधर चला जाएगा इसके डिवाइड में, तो 2 टेन जा 20। तो ए की वैल्यू क्या आ रही है 10 आ रही है, तो बी की वैल्यू क्या आएगी, तो किसी में भी रख दीजिए आप, या तो फिर ए माइनस बी में रखिए चाहे ए प्लस बी में रखिए। तो मैं ए प्लस बी में रख रही हूँ, ठीक है ना। तो ए प्लस बी हमारा क्या है 17 है, मैं इसमें रख रही हूँ, किसी भी इक्वेशन में रख दीजिए। ए की वैल्यू आई है 10 plus B equal to 17, तो बी की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पर 17 और ये 10 इधर जाएगा तो माइनस टेन हो जाएगा, तो बी की वैल्यू क्या आई 7 आई। तो हम कह सकते हैं कि ए की वैल्यू आई है 10 और बी की वैल्यू आई है 7। हमें क्या चाहिए, एक्स और y की वैल्यू चाहिए। तो हमने लेट क्या माना था, एक्स को, एक्स को माना था ए स्क्वायर और बी को, और सॉरी y यहाँ पर है, और y को हमने क्या माना था, y को हमने माना था बी स्क्वायर। तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी ए स्क्वायर, ए की वैल्यू कितनी है 10, तो 10 लिखिए और ये स्क्वायर लगा तो स्क्वायर लगा दीजिए, तो 10 का स्क्वायर 100 और y की वैल्यू क्या है बी स्क्वायर, तो b कितना आया 7, तो यहाँ 7 रखिए और ये स्क्वायर लगा तो स्क्वायर लगाइए, तो ये हो गया 49। तो x की वैल्यू आई है 100 और y की वैल्यू आई है 49। तो ये इसका आंसर है। और आप इसको रखेंगे क्वेश्चन में, इक्वेशन में, तो ये आपका चेक भी हो जाएगा और आपका एल एच एस आर एच एस दोनों बराबर आएगा। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा।